हैलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त मनु यादव आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो भाई टाइटल थंबनेल आप लोगों ने देख ही लिया होगा, Bajaj की एक लीजेंडरी बाइक 220F जिसको लास्ट ईयर 2022 में डिसकंटिन्यू कर दिया गया था एंड उस बाइक को अब वापस से launch किया गया है। तो वापस launch करने का रीजन क्या है एंड इस बाइक को अब हमें परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए इस price सेगमेंट में, उन सब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। मोस्टली भाई जो बाइक का लुक है, लुक बिल्कुल सेम दिया गया है, लुक में कोई चेंजमेंट नहीं किया गया है। पावर फिगर की बात करें तो भाई 220 सीसी का ऑयल कूल्ड इंजन मिल जाता है बाइक में, जो 20.9 bhp की पावर एंड 18.5 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। तो जो पावर वगैरह है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब इसी price सेगमेंट में Bajaj के द्वारा ही दूसरी जो बाइक दी जाती है उसमें इससे ज़्यादा बेटर पावर मिल जाती है एंड मेरे हिसाब से इससे बेटर स्मूथ इंजन भी उस बाइक में हमें देखने को मिल जाएगा। तो इस बाइक को वापस launch करने का रीज़न क्या है? जैसा आप सभी लोगों को पता होगा कि 250F Bajaj के द्वारा बाइक launch की गई थी, 250N एंड 250F। तो भाई जो N250 थी वो मार्केट में काफ़ी पॉपुलर रही बिकॉज उसका डिज़ाइन, उसका जो डिज़ाइन था वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता था। लेकिन जो F250 थी उसका डिज़ाइन इतना ज़्यादा पर्सनली मुझे भी पसंद नहीं आया एंड मेरे हिसाब से शायद और कस्टमर्स को भी उसका डिज़ाइन इतना ज़्यादा बेटर नहीं लगा। तो शायद मे भी हो सकता है उस रीज़न की वजह से वापस 220F को launch किया गया कि जो F250 थी वो इतना ज़्यादा मार्केट में भाई बिक नहीं पाई। तो मे भी हो सकता है ये बाइक अपने टाइम में भाई बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रही थी 220F, तो शायद कस्टमर इस बाइक को फिर से पसंद करेंगे। लेकिन भाई इस बाइक को फिर से पसंद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए उस चीज़ के बारे में अगर बात करें तो भाई इसी price सेगमेंट में हमें काफ़ी सारी और बाइक्स मिल जाती हैं जिसमें हमें ज़्यादा बेटर इंजन मिल जाता है, ज़्यादा बेटर पावर मिल जाती है एंड जो इंजन स्मूथनेस है वो कहीं ना कहीं ये जो 220F है इससे ज़्यादा बेटर मिलने वाली है हमें अगर हम Bajaj की ही 250 बाइक लेंगे, N250 लेंगे या F250 लेंगे, उन दोनों ही बाइक में इससे ज़्यादा बेटर इंजन मिलेगा हमें, जिसका रिफाइनमेंट काफ़ी ज़्यादा हद तक इससे ज़्यादा बेटर होने वाला है। एंड पावर फिगर की बात करें तो 4 bhp तक की ज़्यादा पावर वो इंजन हमें प्रोवाइड करके देते हैं। price की बात करें तो price बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लगभग सेम सा price है। एक लाख उनतालीस हज़ार एक्स शोरूम price है 220F का भी, जो लगभग 1,70,000 तक ऑन रोड चला जाता है अपना, एक सत्तर एक पिचहत्तर तक। तो इसी price सेगमेंट में हमें भाई 250 मिल जाती है। तो यार 250 जो बाइक है वो मैंने खुद ने यूज की है N250, तो यार उसका जो इंजन है, इंजन काफ़ी ज़्यादा बेटर है, इस वाली बाइक से काफ़ी ज़्यादा बेटर मुझे देखने को मिला है।
दूसरी एक मेन चीज़ की बात करें तो भाई इस बाइक के लुक्स वगैरह चलो सेम दिए गए हैं, लुक्स के लोग फ़ैन थे। ये बाइक जो अपना लुक लेके आती थी भाई मार्केट में लीजेंडरी लुक हुआ करता था। तो चलो लुक के लुक को साइड में कर देते हैं, लेकिन जो फीचर्स हैं बाइक में अभी भी कोई खास फीचर्स ऐड नहीं किए गए हैं। जो मीटर कंसोल था, मीटर कंसोल भी लगभग हमें सेम मिल जाता है। एंड मेन चीज़ एक आ जाती है कि यार इस बाइक में अभी भी हमें सिंगल चैनल abs मिलता है, तो क्यों ना हम dual channel abs वाली बाइक की तरफ जाएं जो इस price सेगमेंट में या इससे कम price सेगमेंट में भी हमें मिल जाती है। तो dual channel abs होना बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो dual channel abs में भी बाइक में होता तो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर होने वाला था। अब अगर हम टायर सेक्शन की बात करें तो इस बाइक में हमें फ्रंट में 90 90 17 का टायर मिलता है, रियर में हमें 120 80 17 का टायर मिलता है। तो भाई Bajaj की जो बाइक आती है pulsar 160 सीसी जो आती है उसमें भी हमें पीछे की साइड में 130 का टायर मिल जाता है एंड इस बाइक में हमें 120 mm का टायर मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं ये भी भाई मुझे इस बाइक का एक नेगेटिव पॉइंट लग रहा है। एंड जो और सब चीज़ें हैं और सब चीज़ें भी भाई बाइक की बहुत ही ज़्यादा बेटर नहीं है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो एक सौ पैंसठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। एंड बाइक के वेट की बात करें तो 155 केजी का वेट है। वेट बाइक का ठीक है, मतलब वेट से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ग्राउंड क्लियरेंस भी चलो इस बाइक में इतना मिल रहा है, काफ़ी है, ग्राउंड क्लियरेंस में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन फ्रंट में हमें भाई वही हेलोजन वाले हेडलैम्प मिलते हैं, मतलब प्रोजेक्टर दिया गया है लेकिन सब कुछ हेलोजन सिस्टम दिया गया है। तो भाई बाइक को अगर वापस launch किया भी गया है तो अगर थोड़ा सा अपग्रेड करके launch किया जाता, डिज़ाइन यही दिए, दे दिया जाता, लेकिन जो बाइक के कुछ फीचर्स हैं, कुछ पार्ट्स हैं, उनको चेंज कर दिया जाता तो शायद ज़्यादा बेटर होने वाला था। तो भाई कहीं ना कहीं मैं तो यही कहना चाहूँगा कि अब इस टाइम में इस बाइक को परचेज़ करना मेरे हिसाब से भाई ज़्यादा बेटर ऑप्शन नहीं होने वाला है आप लोगों के लिए, because इसी price सेगमेंट में अगर आप Bajaj की ही दूसरी pulsar लेते हो तो वो आपको ज़्यादा फीचर, ज़्यादा अच्छा इंजन एंड ज़्यादा अच्छी पावर प्रोवाइड कर सकती है। तो भाई ये बाइक अपने टाइम में लीजेंडरी हुआ करती थी, लेकिन ऐसा नहीं होता है कि भाई हमेशा एक ही चीज़ का टाइम हो, किसी का भी टाइम ज़्यादा दिन तक नहीं टिकता है। तो यार कुछ अपग्रेड्स के साथ अगर इस बाइक को launch किया जाता तो ज़्यादा बेटर होने वाला था। लेकिन आप लोगों को ये बाइक बाइक कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो को like कर लेना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.